साथियों, Garud Prakashan के यूट्यूब चैनल में एक बार आपका फिर स्वागत है। कल से शुरू किया गया एक नया मिशन, आपकी सफलता आपका चैनल का दूसरा टेस्ट आज नगरपालिका अधिनियम 2009 का मैंने धारा एक से पचपन तक आपको करवाई है, पूरी डिटेल करवाई है। जो इसको पढ़ेगा वो ही आगे बढ़ेगा। बाकी शॉर्ट में पढ़ने से टाइम वेस्टिंग है, कुछ नहीं है। आप सोच रहे हैं कि शॉर्ट में पढ़ने से धाराएँ याद हो जाएगी, इतना तो आपके आईक्यू आईक्यू है आपके पास कि आप धाराएँ तो याद कर ही सकते हैं, बिल्कुल धारा प्रवाह आप धाराएँ याद कर सकते हो। दिक्कत आती है उसकी छोटी छोटी माइनर, छोटी छोटी सूक्ष्म चीज़ें हैं, उनकी जो गूढ़ चीज़ें हैं उनको ध्यान रखना जरूरी है, जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ या बताया है मैंने। कल मैंने दस क्वेश्चन करवाए थे और मुझे आशा है कि वो दस क्वेश्चन आपने आ, याद कर लिए होंगे, रट लिए होंगे। आप रट लो, एग्जाम हॉल में मुझे ज़रूर याद करोगे आप, क्योंकि मैंने मैंने जिस तरह से ये कईयों जिस तरह से इनके जो मैटर तैयार किया है, मुझे पता है मैंने कितनी इसमें मेहनत की है। और कुछ स्टूडेंट कहते हैं कि सर ज़्यादा क्वेश्चन करवा लो, अरे मुझे तो कुछ नहीं फ़र्क पड़ेगा, मुझे दस मिनट पंद्रह मिनट या आधा घंटा एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, लेकिन उससे क्या है कि क्वालिटी नहीं बनती है, क्वालिटी नहीं रहती है, क्योंकि क्वालिटी जितना मतलब कम समय, अधिक समय में कम मैटर इकट्ठा करके थोड़ा सा ज़्यादा एनालिसिस करके थोड़ा सा विश्लेषण करके अगर तैयार करूँगा तो वो थोड़ा आपके लिए ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगा। इसीलिए मैं मैंने दस दस प्रश्न का टारगेट बनाया। दस दस प्रश्न रोज़ करते हैं तो महीने के तीन सौ प्रश्न होते हैं। महीने कितने? तीन सौ प्रश्न होते हैं, और बहुत होते हैं तीन सौ प्रश्न। और अगर ये साल भर तक यही प्रक्रिया चले तो छत्तीस सौ प्रश्न हो जाएंगे ब पार्ट के। छत्तीस सौ प्रश्न में एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा, एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। और अगर और ज़्यादा अगर प्रश्न आपको हल करने हैं, और ज़्यादा हल करने हैं, पचास पचास के पूरे सेट करने हैं, तो मेरा जो यूट्यूब चैनल सॉरी मेरा जो ऐप है, अपनी बुक अपनी क्लास लक्ष्य कंपटीशन एकेडमी, अपनी बुक के नाम से ऐप है, वो ऐप ज्वाइन करें आप। वहाँ पर वहाँ पे पूरा सारा पीडीएफ मिलेगा आपको। मेरा जो टेस्ट पेपर, जो मैंने इस प्रकार के ये जो टेस्ट पेपर बनाए हैं, वो टेस्ट पेपर वहाँ मिलेंगे आपको, और दूसरे टेस्ट पेपर मिल जाएंगे आपको, वहाँ पर पीडीएफ स्टडी मटेरियल मिल जाएगा। तो चलो अपनी बात, मेरी बात ख़त्म, आपकी बात चालू हो गई है। अब let's start. ये पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्न क्या कह रहा है? नवगठित नगरपालिका के लिए निर्वाचन कितने समय में होना आवश्यक है? कोई नगरपालिका गठित की गई है, कोई नगरपालिका गठित की गई है तो अब उसको, उसमें नगरपालिका गठित होने के बाद कितने समय के भीतर चुनाव करवाना आवश्यक है? तो ये अब ये ये तो आपको पता चल ही गया होगा कि पहली बार जब नवगठित नगरपालिका होती है तो उसका चुनाव कितने समय के भीतर हो जाना चाहिए। तो इसका उत्तर होगा छः माह के भीतर उसका चुनाव हो जाना चाहिए, ऐसा धारा तीन में लिखा हुआ है। और भी कई धाराओं में लिखा हुआ है इसका, लेकिन इसका प्रारंभ जो परिसीमन का है वो धारा तीन में लिखा हुआ है। ठीक है, ये ध्यान रखना आपका। प्रश्न नंबर एक। अब प्रश्न नंबर दो, ये क्या कह रहा है? नगर पालिका का कोई स्थान रिक्त हो जाता है, समय से पूर्व रिक्त हो जाता है, समय से पूर्व रिक्त हो जाता है, लेकिन शेष अवधि छह माह से अधिक होनी चाहिए, तो उपनिर्वाचन होने पर वह व्यक्ति उस पद पर रहेगा। यानी नगर पालिका का कोई पद है वो समय से पूर्व रिक्त हो गया है, आकस्मिक रिक्ति हो गई है, अचानक खाली हो गया है, उसने इस्तीफा दे दिया है, उसका निर्वाचन याचिका की वजह से उसका पद शून्य घोषित कर दिया गया है या उसको अवैध घोषित कर दिया गया है, उसकी मृत्यु हो गई है, उसने इस्तीफा दे दिया, किसी भी कारण से हो सकता है। तो अब शेष निर्वाचन वो उसका रिक्त पद रिक्त हो गया, रिक्त होने के बाद उसका जो शेष काल कितना होगा? क्या शेष काल पांच वर्ष होगा, क्या शेष अवधि के लिए होगा, या अनिश्चित काल के लिए होगा, या सभी गलत हैं? नहीं भाई, सभी गलत नहीं है। तो इसका जो होगा वो शेष अवधि के लिए होगा। जैसे पांच वर्ष के लिए किसी नगरपालिका का गठन हुआ, पांच वर्ष के लिए किसी नगरपालिका का गठन किया गया और पता चला कि साढ़े तीन महीने, साढ़े तीन वर्ष में, तीन वर्ष छः माह में कोई सदस्य अपने पद से हट गया, हटा दिया गया, किसी भी कारण से, वैधानिक कारण से, किसी भी वजह से हट गया है, तो शेष अवधि अठारह माह रहे, तो जो, जो शेष चुनाव होगा, उपचुनाव होगा, वो अठारह माह के लिए होगा। कितने के लिए होगा? अठारह माह के लिए होगा। लेकिन उपचुनाव तभी होगा जब शेष अवधि छह माह से अधिक है तो ही उपचुनाव होगा, वरना उपचुनाव नहीं होगा। तीसरा प्रश्न ये कह रहा है कोई सदस्य जब अपना त्याग पत्र देता है तो त्याग पत्र नोटिस की कितनी अवधि के बाद त्याग पत्र स्वीकार किया जा सकता है? यानी कोई व्यक्ति त्याग पत्र देता है, त्याग पत्र देता है मतलब अपना पद से त्याग पत्र देता है, तो त्याग पत्र का नोटिस दिया कि मैं अपना त्याग पत्र देता हूं, इसका नोटिस मिलने के बाद कितने समय के भीतर उसका त्याग पत्र स्वीकार कर लिया किया जा सकता है अवधि के बाद? तो ये उसका उत्तर हो जाएगा एक नंबर, पंद्रह दिवस के बाद। यानी जिस तारीख को नोटिस दिया उस नोटिस के पंद्रह दिन के बाद उसका त्याग पत्र है वो स्वीकार कर लिया जाएगा, या फिर उस दिन प्रभावी होगा जिस दिन अध्यक्ष ने वो त्याग पत्र स्वीकार कर लिया है, उस दिन से होगा जिस दिन वो स्वीकार कर लिया है। समझ गए? ये पंद्रह दिवस के, और इसका उल्लेख संविधान की धारा अड़तीस में है। किसमें है? संविधान की धारा अड़तीस में है।
किसमें है? संविधान की धारा 38 में है। समझ गए? अब देखो, तीन प्रश्न हो गए। चौथा प्रश्न क्या कह रहा है? पदावधि की समाप्ति के पश्चात, यानी किसी सदस्य या अध्यक्ष का पदावधि समाप्त हो गई है, पदावधि समाप्त हो गई है, समाप्त होने के बाद उसका, उस पर कोई एलिगेशन लगा है, उस पर कुछ कोई एलिगेशन लगा है, तो उस एलिगेशन की जांच हो सकती है, जांच हो सकती है। इसका उल्लेख कौन सी धारा में है? तो इसका उल्लेख है धारा नंबर 40 में। समझ गए? जैसे कोई ए व्यक्ति है और वो सदस्य है और पद पर रहने के दौरान उसने जो कुछ काम किए उस काम में कोई गड़बड़ी कर ली उसने, और गड़बड़ी करने के बाद गड़बड़ी कर दी और उसी समय उसकी जांच कार्य शुरू हो गया, उसके कुछ उस पर कुछ एलिगेशन लग गया और उसके जांच किया जा रहा है, और जांच के दौरान ही उसको पद से हट गया है या उसको हटा दिया गया है, इसने त्याग पत्र दे दिया है। त्याग पत्र देने के बाद भी उसके जांच है वो जारी रहेगी, उसकी जांच है वो जारी रहेगी। ध्यान रखना, उसका जांच क्या रहेगी? जारी रहेगी, चाहे वो पद पर नहीं है। अब क्या होगा? जांच में वो दोषी पाया गया है, जांच में वो दोषी पाया गया है, तो जिस दिन वो दोषी पाया गया है उस दिन के बाद वो काम करना बंद कर देगा। अगर पद पर है तो वो अपने पद पर नहीं रहेगा और वो काम करना बंद कर देगा। उसके ऊपर अब और कोई जांच बैठाई जाएगी कि उसने भ्रष्ट आचरण किया है, तो उसके ऊपर धारा 31 के अनुसार, धारा 32 के अनुसार और कोई उसके ऊपर भ्रष्ट आचरण के आरोप लग करके उसके ऊपर विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी। लेकिन इससे पहले उसने जो कुछ काम किए हैं वो अवैध घोषित नहीं होंगे। ये सारा किसमें लिखा हुआ है? ये धारा 40 के अंतर्गत है। ठीक है, तो अब धारा 43 में क्या है? धारा 43 में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होगा, इसका उल्लेख है धारा 43 में। 43 में क्या है? एक अध्यक्ष होगा और एक, एक अध्यक्ष है होगा और एक क्या होगा? उपाध्यक्ष होगा। इसका उल्लेख कौन सी है? धारा 43 में है। धारा 45 में नगरपालिका के मुख्य कार्य हैं, नगरपालिका के मुख्य सॉरी कार्य हैं, नगरपालिका के मुख्य कार्य हैं। और धारा 46 में क्या है? नगरपालिका के अन्य कार्य हैं। याद कर लो, रट लो उनको।
धारा 45 में मुख्य कार्य, छियालीस में अन्य कार्य, तैयलीस में एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे, एक अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे। प्रश्न नंबर चार। अब है प्रश्न नंबर पांचवा कौन सा है? पांचवा कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कार्य मुख्य नगरपालिका का कृत्य नहीं है, यानी धारा 45 के अनुसार इनमें से एक मुख्य नगरपालिका का मुख्य कार्य नहीं है। धारा 45 के अनुसार एक कार्य है जो नगरपालिका का मुख्य कार्य नहीं है। तो क्या लोग न्यूसेंसों को समाप्त करना, यानी लोग न्यूसेंस जो भी फैलाई जा रहे हैं, गलत वगैरह अफवाहें वगैरह जो फैलाई जा रही हैं, जो समाज में कुछ किसी प्रकार की व्यवधान या कुछ गड़बड़ियां की जा रही है, उनको समाप्त करना, घरों का संख्यांकन करना, ये क्या कह रहे हैं? कौन सा एक कार्य नहीं है पूछा है, नहीं है पूछा है, कौन सा मुख्य कार्य नहीं है? तो ये लोक न्यूसेंस ये मुख्य कार्य है धारा 45 में वर्णित। घरों का संख्यांकन धारा 45 में वर्णित है। पौधशालाओं की स्थापना करना ये धारा 46 में है। ओवरब्रिजों का निर्माण करना ये धारा 45 में है। तो भाइयों और बहनों, आपको ये बात समझ में आ गई होगी कि कौन सा मुख्य कार्य है और कौन सा गौण कार्य है या अदर वर्क्स हैं इसके नगरपालिका के। समझ गए होंगे आप ये बात। इसका मतलब इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ, ऐसे करने से आपको गलत उत्तर मिस मिल सकता है। इसका उत्तर ये है, ये गौण कार्य में आ रहा है, देखो धारा छियालीस में है, ये गौण कार्य है धारा छियालीस में। समझ गए? धारा छियालीस में ये गौण कार्य है। समझे कि नहीं समझे? ठीक है, अब देखो अगला क्या कह रहा है, ये निम्नलिखित में कौन सा समूह गलत है? ये इतने प्रश्न, ये चार धाराएं दे रखी हैं, लगभग क्रमशः ही हैं, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस और उनचास, ये लगातार कंटिन्यू है। अब आपका उत्तर मिल गया होगा आपको, इसका उत्तर मिल गया होगा आपको, इसका उत्तर मिल गया होगा आपको। कैसे मिला कि भाई ये धारा छियालीस में तो गौण कार्य है, यानी अन्य कार्य हैं नगरपालिका के, नगरपालिका के अन्य कार्य हैं, है ना। तो ये छियालीस में कार्यभार सौंपने की बात कहाँ से आ गई? कार्यभार सौंपने की बात कहाँ से आ गई? तो सैंतालीस में क्या है देखो, सरकार द्वारा समुद्देशित कृत्य करना, यानी नगरपालिका को अगर सरकार के द्वारा किसी अन्य नगरपालिका के कार्यों को सौंपा जाता है तो वो सरकार, वो नगरपालिका उन कार्यों को अपने संसाधनों को ध्यान में रखते हुए संपादित करेगी। फिर बता रहा हूँ, राज्य सरकार चाहे तो किसी भी नगरपालिका को किसी अन्य नगरपालिका का कार्य दे सकती है और ये कार्य वो नगरपालिका अपने संसाधनों को ध्यान में रखते हुए संपादित करेगी।
अड़तालीस में अध्यक्ष के कृत्य हैं, अड़तालीस में अध्यक्ष के कृत्य हैं, अड़तालीस में अध्यक्ष के कार्य दिए हुए हैं। उनचास में क्या अभिलेखों की अभिरक्षा करने का कार्य नगर पालिक अधिकारी का है, ठीक है, अभिरक्षा। और छियालीस में कार्यभार सौंपना नहीं है, अन्य कार्य हैं। समझ गए? ठीक है, चलो आगे चलते हैं। निम्न राज्य सरकार किसी नगर पालिका के किसी कार्य को अन्य नगर पालिका को दे सकती है, यानी राज्य सरकार नगर किसी अन्य नगर पालिका के कार्यों को किसी अन्य नगर पालिका को दे सकती है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि इसका उत्तर क्या होगा, क्या होगा? ये रहा सैतालीसवां धारा सैतालीस में लिखा हुआ है कि कोई नगर पालिका को राज्य सरकार के द्वारा किसी अन्य नगर पालिका के कार्यों को सौंपा जा सकता है, ध्यान रखना इसका, ठीक है। आगे देखो, प्रत्येक नगर पालिका में एक अध्यक्ष होगा, प्रत्येक नगर पालिका में एक अध्यक्ष होगा, कौन सी धारा में है? प्रत्येक नगर पालिका में एक अध्यक्ष होगा, कौन सी धारा में है? कौन सी धारा में है? कौन सी धारा में है? धारा तैयलीस में, धारा तैयलीस में है कि प्रत्येक नगर पालिका में एक अध्यक्ष होगा। ये कौन सी धारा में है? तैयलीस में है। बाकी अपन ने इकतालीस, बयालीस, छियालीस कर रखे हैं। कोई सदस्य नगर पालिका का निर्वाचित सदस्य होने पर संसद या विधानसभा, पंचायत समिति, पंचायती राज संस्था का सदस्य नहीं बन सकता। इसका मतलब ये कह रहा है कि अगर कोई पंचायती राज का, कोई नगर पालिका का सदस्य है और वो ग्राम संसद का भी सदस्य बन रहा है, विधानसभा का बन रहा है या फिर पंचायती राज का सदस्य बनने के प्रयास कर रहा है, तो वैसा नहीं हो सकता, वो ऐसा ऐसे इस प्रकार के सदस्य नहीं बन सकता। कौन सी धारा में है इसका उल्लेख? तैयलीस में है। कितना है? तैयलीस में है। और अगर ऐसा <clears throat> वो सदस्य बन जाता है तो चौदह दिवस का समय दिया जाएगा कि तुम्हें क्या करना है भाई, तुम्हें किसका सदस्य रहना है या किसका नहीं रहना है। चौदह दिन का समय दिया जाएगा और उन चौदह दिन के समय के भीतर तुम्हें निर्णय करना होता है, ठीक है, ये ध्यान रखना है इसका। बाकी और मेरी मेरी जो ऐप है, ऐप पे मैंने इनकी सारों की जितनी धाराएं हैं उनका पीडीएफ चढ़ा रखा है, बिल्कुल सरल भाषा में व्याख्या करके आप उसको परचेज करें। बिल्कुल मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं।
और अब देखो अंतिम प्रश्न, अंतिम प्रश्न क्या कह रहा है कि राज्य निर्वाचन आयोग धारा 35 की उपधारा फर्स्ट क में वर्णित किसी निर्भरता को उपयुक्त कारणों में से कम कर सकती है या हटा सकती है। यानी धारा 35 में कोई भ्रष्ट आचरण के संबंध में कोई अयोग्यता किसी बच्चे, कोई सदस्य या कोई उम्मीदवार ग्रसित हो गया है, ग्रसित हो गया है, कोई भ्रष्ट का आचरण, भ्रष्टाचार का आचरण हो गया है, या कोई ऐसा कार्य है जो यानी जो प्राथमिक योग्यता है ना, जैसे भारत का नागरिक होना चाहिए और इक्कीस वर्ष का पूरा, इक्कीस वर्ष की उम्र पूरी होनी चाहिए, वो योग्यताएं नहीं है। जैसे कोई कोई इंसान पागल है और निर्वाचन आयोग कहता है कि नहीं नहीं नहीं, अब कोई पागल आदमी भी उम्मीदवार बन सकता है, कोई दिवालिया आदमी भी उम्मीदवार बन सकता है, वो योग्यताएं कम नहीं कर सकती, वो योग्यताएं कम नहीं कर सकती। या क्या कह रहे हैं, धारा 35 की उपधारा एक में वर्णित किसी निर्भरता को समाप्त करना, धारा 35 की उपधारा एक में वर्णित किसी निर्योग्यता को कम करने के लिए कर सकती है या हटा सकती है। तो ये कौन से में है? ये धारा छत्तीस में है। ये धारा किसमें है? छत्तीस में है। ये ध्यान रखना, धारा कौन सी धारा में है? ये छत्तीस में वर्णित है कि पैंतीस में वर्णित कि पैंतीस की उपधारा एक में वर्णित कोई अयोग्यता को समाप्त कर सकती है। अब देखो इसमें क्या है, इसमें क्या है? शपथ का प्रावधान है। शपथ का प्रावधान है ना, अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष की शपथ नहीं होगी, अध्यक्ष और सदस्यों की शपथ होगी, तो इनके शपथ का इसमें उल्लेख है। धारा 35 में क्या है? धारा 35 में ये अयोग्यता निर्भरताएं हैं, ठीक है। और धारा 34 में क्या है? आदेश की अंतिमता, यानी सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा जो भी आदेश दिया जाएगा धारा 31 और 32 के अंतर्गत, यानी धारा 31 और 32 के तहत याचिकाओं के लिए, निर्वाचन याचिकाओं के संबंध में जो भी आदेश दिया जाएगा वो आदेश न्यायालय का अंतिम आदेश होगा और वो 34 में है। तो ये देखो, आप ऐसे करके कंपेयर करके पढ़ोगे मजा आएगा और आप निश्चित रूप से अधिशासी अधिकारी बन जाओगे। EO का अर्थ अधिशासी अधिकारी होता है। कुछ यूट्यूब चैनल वाले बड़े विद्वान लोग हैं जो आपके लिए पेपर लेके आए हैं। दो हज़ार, दो हज़ार बीस में एक EO का पेपर हुआ था, वो लेकर आ रहे हैं। अरे भाई, वो EO का पेपर नहीं है, वो एवोल्यूशन ऑफिसर का पेपर है और उसको हजारों संख्या में बच्चे उस पेपर को देख करके खुश हो रहे हैं कि EO का पेपर है। वो EO का पेपर नहीं है मेरे भाइयों, वो EO का पेपर नहीं है, वो एवोल्यूशन ऑफिसर का पेपर है, ऑफिसर का पेपर है, वो समीक्षा परीक्षा का पेपर है। वो पेपर मेरे पास भी पड़ा है, जिसका पहला प्रश्न था आ, ये जयपुर प्रजामंडल में जो था आजाद मोर्चे का गठन किसने किया था? बाबा हरिश्चंद्र ने किया था। तो वो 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 वाला प्रश्न 2020 का है, 2020 का था। मेरे पास पिछले लगभग 12-13 सालों के इसके आरपीएससी के पेपर पड़े हैं और सारे कंप्यूटराइज किए हुए हैं। मैं जल्दी ही उनको मैं ऐप पे चढ़ा रहा हूँ, उनकी व्याख्या के सहित चढ़ा रहा हूँ उनमें उनको। तो ठीक है, तो ये अपन ने आज 10 प्रश्न किए, आप इन 10 प्रश्न को रटे।
अभी भी मैं आ, अभी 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 आपने नोट किया होगा कि मैं धारा एक से लेकर पचास तक को लेकर चल रहा हूँ, धारा एक से लेकर पचास तक के सारे प्रश्न करवा रहा हूँ। तो इसी प्रकार मैं एक दो दो तीन वीडियो और बनाऊंगा, यानी अगर तीस पैंतीस क्वेश्चन और बनाऊंगा आपके लिए धारा 150 तक के, फिर मैं आगे वाले प्रश्न बनाऊंगा। तो ठीक है, तो आप इसको देखें और मुझे फीडबैक दें वापस, अच्छा लगेगा मुझे।